Hello everyone, welcome back to my channel Smartiee zone. So guys, इस वीडियो में बात करेंगे SSC CHSL की जो न्यू नोटिफिकेशन आई है उसकी Final Merit List कैसे बनेगी। ये जो रिक्रूटमेंट है वो 2021 का है, जिसको यहाँ पर 22 में रिलीज़ करा गया है, इसलिए मैंने यहाँ पर 22 लिख रखा है। इसका सारा प्रोसेस आपका 2022 में ही कराया जाएगा। तो कैंडिडेट के बहुत सारे सवाल है कि सर इसका मेरिट लिस्ट कैसे बनेगा, ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। और प्रीवियस ईयर में क्या कट ऑफ रहा था, कितने नंबर लाने पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ये सब भी इस वीडियो में बताऊंगा। और पोस्ट प्रेफरेंस कब भरना है, कैसे भरना है, ये भी कैंडिडेट पूछ रहे हैं, तो सारे डाउट्स आपके क्लियर कर दूंगा। वीडियो को अच्छे से देखना। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि वीडियो देखने से पहले ही कमेंट करना शुरू करते हैं, सर ये कैसे होगा, वो कैसे होगा। तो जो भी मैंने थंबनेल पर लिख रखा है उसके सारे रिगार्डिंग जो डाउट्स है आपके क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं इसकी जो मेरिट लिस्ट है वो कैसे बनेगी। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन में हम देख सकते हैं यहाँ पर थ्री टायर्स आपका कराया जाएगा। tier 1 में आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और दूसरा जो है वो आपका टीयर 2 में डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा। फिर आपका जो टीयर 3 होगा उसमें स्किल टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा। ठीक है, अब स्किल टेस्ट कौन-कौन से पोस्ट के लिए होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये tier 1 का एग्जाम पैटर्न है, जैसे कि आपको पता होगा कि 200 नंबर का एग्जाम होता है, 100 नंबर ऑफ क्वेश्चन रहते हैं और 60 मिनट आपको यहाँ पर टाइम दिया जाता है। जो भी कैंडिडेट tier 1 की कट ऑफ को क्लियर करेंगे वो टीयर 2 में जाएंगे। जो भी आपका नॉर्मलाइज कट ऑफ होगा अगर आप उसको क्लियर कर ले तो आप टीयर 2 में जाओगे। टीयर 2 आपका जो होगा वो डिस्क्रिप्टिव टाइप का पेपर होगा जो कि 100 नंबर का होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर जो भी कैंडिडेट अब टीयर 2 को क्वालिफाई करेंगे वो फाइनली यहाँ पर टीयर 3 में जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हो जो आपका tier 1 का कट ऑफ रहेगा वो मे भी हो सकता है कि सेपरेटली यहाँ पर रिलीज़ करा जाए, डीईओ का अलग, एलडीसी का अलग। ठीक है, लेकिन पिछले बार हम देखें तो एक ही कट ऑफ यहाँ पर आया था। और जो आपका यहाँ पर स्किल टेस्ट होगा, ठीक है, वो टीयर 3 होगा। तो टीयर 2 और tier 1 के बेसिस पे आपको यहाँ पर स्किल टेस्ट में क्वालिफाई करा जाएगा। ठीक है, तो टीयर 2 जो होता है उसमें 33% मार्क्स लाना नेसेसरी रहता है। अगर उतना मार्क्स आप नहीं लाओगे तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। ठीक है, तो जो आपका Final Merit List बनता है वो tier 1 और टीयर 2 के परफॉर्मेंस के बेसिस पे यहाँ पर बनाया जाता है। जो आपका tier 1 है और टीयर 2 है उसके परफॉर्मेंस के बेसिस पर आपका यहाँ पर Final Merit List बनता है। जो स्किल टेस्ट होगा आपका वो सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो आ, लिखा गया है final selection and allocation of ministries, इसके बारे में लिखा गया है। यहाँ पर क्या है देखो, document will be document verification will be made on the basis of their performance in tier 1 and tier 2 examination and the preference of the post. ठीक है, तो आपने जिस तरीके से पोस्ट प्रेफरेंस दे रखा है और जो आपका tier 1 और टीयर 2 में मार्क्स आया उसके बेसिस पर आपका जो है वो Final Merit List यहाँ पर तैयार किया जाता है। जो आपका यहाँ पर Final Merit List है उसमें मैं आपको बता दूँ, उसमें क्या होता है कि जो पोस्ट प्रेफरेंस आपने दे रखा है, मान लें कि आपने डीईओ का पोस्ट प्रेफरेंस दे रखा है, ठीक है, आपने एलडीसी का पोस्ट प्रेफरेंस दे रखा है, ऐसे करके आपने दे रखा है। पोस्ट प्रेफरेंस आपका कब मांगा जाता है, जब आपका यहाँ पर टीयर टू कंडक्ट हो जाता है, उसके बाद यहाँ पर SSC की तरफ से नोटिस आती है कि आप अपना पोस्ट प्रेफरेंस फिल करो, ठीक है। तो वो फॉर्म आता है तो वो वेबसाइट पर आपको देखने को मिल जाएगा। पहले आपका यहाँ पर एग्जाम होगा, उसके बाद जब क्वालिफाई करोगे तो उसके लिए पोस्ट प्रेफरेंस आगे आपको यहाँ पर मांगा जाएगा। अभी फिलहाल कुछ भी नहीं मांगा जाता। तो डीईओ का मान लो कोई पोस्ट है, ठीक है, तो आपने फर्स्ट चॉइस आपने दे दी डीईओ, ठीक है, और आपने एलडीसी भी दे दी, तो आपका जो फर्स्ट चॉइस रहेगा अगर आप उसको क्लियर कर लेते हो कट ऑफ को, तो ये आपका यहाँ पर पोस्ट अलॉट करा जाएगा, ठीक है। मान लो कि आपका फर्स्ट चॉइस क्लियर नहीं हुआ, सेकंड हो गया, तो सेकंड में आप जा सकते हो, ठीक है। इस तरीके के यहाँ पर रहता है। और डीईओ का जो कट ऑफ है वो अलग अलग रिलीज़ करा जाता है कभी कभी। पिछले बार की बात करें तो पिछले बार एक ही कट ऑफ यहाँ पर आया था एलडीसी और डीईओ का। एंड बहुत सारे क्वेश्चन है कैंडिडेट का कि सर स्किल टेस्ट यहाँ पर कौन कौन से पोस्ट के लिए होगा। तो देखो यहाँ पर क्या स्किल टेस्ट में दिया गया है, skill test for data entry operator, ठीक है। यहाँ पर क्या है, skill test is mandatory for data entry operators, यानी कि डाटा एंट्री ऑपरेटर जो पोस्ट है उसके लिए मैंडेटरी है, ठीक है। तो आपको वहाँ पर स्किल टेस्ट देना पड़ेगा, जिसके लिए यहाँ पर रिक्वायर्ड क्या है वो यहाँ पर दिया गया है, ठीक है, कि आपका यहाँ पर स्पीड वगैरह क्या होना चाहिए, सब कुछ यहाँ पर मेंशन करा गया है। बाकी नीचे देखिए हम तो टाइपिंग टेस्ट फॉर एलडीसी और जेएसए एंड पोस्टल असिस्टेंट के लिए जो होगा उसके लिए यहाँ पर क्या लिखा गया है आप देख सकते हो। The medium of typing test will be Hindi और English, the candidate will have to opt for the medium of typing test, ठीक है। नहीं कि टाइपिंग टेस्ट जब होगा आपका एलडीसी के लिए, उसके लिए आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, आप हिंदी और इंग्लिश में कर सकते हो, ठीक है। या तो आप हिंदी करना या तो आप इंग्लिश करना, ऐसा नहीं कि हिंदी एंड इंग्लिश नहीं लिखा गया है, हिंदी और इंग्लिश से मतलब हिंदी भी कर सकते हो, इंग्लिश भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। जो आप सेलेक्ट करोगे उसी के अकॉर्डिंग आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, ठीक है। और यहाँ पर स्पीड भी दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो candidate opt for the medium English medium should have a typing speed thirty five words per minute, ठीक है। थर्टी फाइव वर्ड्स पर मिनट आपका इंग्लिश का टाइपिंग रहने वाला है। अगर आप इंग्लिश लेते हो तो हिंदी मीडियम लेते हो तो आपका थर्टी वर्ड्स पर मिनट रहने वाला है, ठीक है। लेकिन हिंदी की जो टाइपिंग होती है वो बहुत मुश्किल होती है, ठीक है। इंग्लिश में ये थर्टी फाइव वर्ड आपको ज़्यादा नहीं लगेगा जितना कि आपको थर्टी वर्ड्स जो हिंदी में आप लोगे उसमें लग जाएगा। तो ये यहाँ पर कुछ इसके रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट चीज़ दिया गया है जो आपको समझना है कि क्या हमें इंग्लिश में लेना चाहिए या हिंदी में लेना चाहिए, ठीक है। तो जिसमें आपकी टाइपिंग अच्छी हो आप वो यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। तो गाइस अगर हम प्रीवियस ईयर की कट ऑफ की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हो प्रीवियस ईयर में जो कट ऑफ आया था वो ये था, ठीक है। यूआर का जो कट ऑफ था वो एक सौ इकतालीस गया था, एक सौ इकतालीस पॉइंट आठ आठ गया था, ठीक है। और जो आपका एससी का था वो 114 था और एसटी का 108 था, ओबीसी का एक सौ उनचालीस था, ईडब्ल्यूएस का 117 था, ठीक है। तो मैंने जो आपको कट ऑफ एनालिसिस दिया था इसी के बिल्कुल करीब था। मैंने क्या बोला था आपको कि 140 से ऊपर अगर आपका स्कोर आएगा तो बिल्कुल आप सेफ रहोगे। देखो यहाँ पर 141 यहाँ पर लगभग कट ऑफ गया था, यानी कि ज़्यादा डिफरेंस नहीं था।
140 से 145 मैंने बोला था और उसी के बीच में आपका यहाँ पर कट ऑफ वेरी किया, ठीक है। तो ये प्रीवियस ईयर का आपका कट ऑफ है, इसी के अकॉर्डिंग आप तैयारी कर सकते हो। मान के चलो कि जो कितने भी फॉर्म फिलअप हो जाए तो ये जो कट ऑफ रहती है ज़्यादा वेरी नहीं करती, पिछले बार ज़्यादा वेरी कर गई थी, 141 से लेकर 146 के बीच हमेशा नॉर्मली रहती है, अगर यहाँ पर ज़्यादा कुछ नॉर्मलाइजेशन में नहीं किया जाए तो, ठीक है। तो ये आपकी प्रीवियस ईयर की कट ऑफ है और प्रीवियस ईयर में हम देखें तो एक ही यहाँ पर कट ऑफ रिलीज़ करा गया था, जो कि रिजल्ट आप देख सकते हो आपके सामने। ये 2020 में जो रिक्रूटमेंट को यहाँ पर 21 में कराया गया था उसकी यहाँ पर ये ऑफिशियल कट ऑफ है। सो गाइस ये है आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों में। गाइस तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.